हेलो फ्रेंज आज में आपको प्रेग्नेंसी के दौरान संबंध बनाने के कुछ तिप्स दे रही हूँ ताकि आप पती-पतनी का प्याम भी बना रहे और सिसू के लिए भी कोई खत्रा ना हो अगर आपने गर्वधारण के बाद संबंध बनाते समय इन बातों का ध्यान रखा तो आपको कभी भी प्रेग्नेंसी के दौरान कोई भी परिशानी नहीं होगी दोस्तों आपसे मेरी ये आग्रह है कि आप इन बातों का जरूर ध्यान रखे कई महिलाओं को गर्वधारण बहुत मुश्किल से होता है अगर आपका गर्वधारण ऐसे ही मुश्किल हालातों के बाद हुआ है या नॉर्मल भी हुआ हो तो सुरुवाती दिनों में वाइल्ड होकर संबंध बनाया तो गर्व गिर सकता है इसलिए इसका ध्यान रखे एग्रेसिव ना हो खयाल रखे दोस्तों प्रेग्नेंसी के दौरान कई बाद संबंध बनाते समय हो सकता है उतेजना के चलते आपको होस ना रहे और पेट पे वजन पढ़ जाए या दवाब पढ़ जाए तो आपके लिए बहुत मुश्किल हो सकती है आप खुद सोचें जैसे ही आप फिरी होएंगे वैसे ही हो सकता है आपके पेट में गंभीर दर्द की समस्या हो जाए तो क्या आप ऐसा करेंगी इसलिए संबंध बनाते समय हमेशा धिरज रखें दोस्तों गर्वधारन के बाद आप सही पोजीशन का इस्तेमाल करें जिससे आपके बेट पर गर्वासे पर या प्राइवेट पार्ट में ज़्यादा दिकर ना हो इसलिए हमेशा सावधानी से ही संबंध बनाते जितने से काम चल जाए उतने में ही खुश रहें ज्यादा कोशिश ना करें आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहे हैं दोस्तों आप एक दूसरे का खयाल रखें क्योंकि आप दोनों के बीच कोई तीसरा भी है आप दोनों को तीसरे का भी खयाल रखना है इसलिए जो भी हो जो भी करें सावधानी से करें ये तो कुछ की तिनों की बात है है ना आसा करते हूं आपको ये वीडियो पसंद आई हो दोस्तों इस वीडियो को प्रीज लाइक करें सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आपका बहुत बहुत धन्यमाद थैंक यूए अग्माज